शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी, यही सब आज के इस वीडियो में समझेंगे, तो ध्यान दीजिएगा।
गाइज आप सबको क्लियरली दिख रहा होगा शाकाहारी, ओके, जिसे इंग्लिश में कहते हैं वेजिटेरियन, या इसे और भी कहें तो हर्बीवोरस के नाम से जानते हैं, ठीक है। गाइज यहाँ पर मैंने परिभाषा में लिख रखा है आसानी से क्या कि जो जंतु पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन, गाइज पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन, आप सबने यार धान, गेहूं, जौ, भूसा और आप सबने आलू, बैगन, टमाटर ये सब का नाम तो सुना ही होगा, और फल जितने भी होते हैं वो सब, ये सब कहाँ से प्राप्त होते हैं? ये सब पेड़ और पौधों दोनों से प्राप्त होते हैं। तो गाइज यही सब भोजन को, मतलब आप घास जानते हैं, जी हाँ घास, जो केवल और केवल पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाता हो गाइज उसे ही कहते हैं शाकाहारी। ओके गाइज यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं, एग्जाम्पल में मैंने ले रखा है क्या कि हिरन, गाय, भैंस, बकरी, भेड़, बंदर, हाथी, घोड़ा इत्यादि इत्यादि। कहने का मतलब ये कि अभी और भी आप ले सकते हैं। गाइज शाकाहारी में बस केवल और केवल एक ही चीज़ आपको ख्याल रखना है कि केवल और केवल पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाएंगे। जैसे आपने कभी देखा है हिरन, गाय, भैंस, एग्जाम्पल में आपको हम गाय लेते हैं। गाय आप देखे होंगे दूरा पर या कहीं पर देखते होंगे तो ज़्यादातर घास खाती है, फल खाती है, अनाज खाती है, तो ये सब चीज़ों को खाती है। क्या आपने कभी गाय को मांस खाते हुए देखा है? नहीं देखा है। तो भाई साहब हमारा जो गाय है ना, ये क्या है? शाकाहारी है। यहाँ पर जितने भी आपको दिख रहे हैं ये सब के सब शाकाहारी हैं। ये शाकाहारी क्यों है? क्योंकि ये पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाती हैं। पेड़ पौधे से जो भी भोजन प्राप्त होता है उसको ही ये सब खाते हैं। घास हो गया, भूसा हो गया, फल हो गया, अनाज हो गया, ये सब कहाँ से आते हैं भाई? ये सब के सब पेड़ पौधे से ही तो आते हैं। यही सबको खाते हैं जिनको ही बोलते हैं हम शाकाहारी। तो उम्मीद है कि आपको शाकाहारी के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त हो गया होगा। तो बस यही था शाकाहारी में और कुछ नहीं। तो गाइज आप सबको क्लियरली दिख भी रहा होगा मांसाहारी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं नॉन वेजिटेरियन। गाइज इसे और भी इंग्लिश में कहते हैं कार्निवोरस। ओके, यहाँ पर मैंने परिभाषा लिख रखा है कि जो जंतु केवल और केवल मांस खाता हो उसे हम कहते हैं मांसाहारी, यानी नॉन वेजिटेरियन। गाइज यहाँ पर आप परिभाषा देख पा रहे हैं, परिभाषा में कह रहा है कि जो जंतु केवल और केवल मांस खाता हो उसे ही कहते हैं हम मांसाहारी। तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं बाघ, चीता, सील, लोमड़ी, लकड़बग्घा, रीछ, सांप और मेढक और भी होते हैं। तो गाइज ये सब क्या है? ये हमारे मांसाहारी जंतु है। ये मांसाहारी क्यों है? क्योंकि ये सभी के सभी मांस खाते हैं। जी हाँ साथियों, केवल और केवल ये मांस खाते हैं। तो आपको आसानी से मांसाहारी में याद रखना है कि जो केवल और केवल मांस खाएगा उसे हम क्या कहेंगे? मांसाहारी। ठीक है, तो यहाँ पर परिभाषा मैंने लिख रखा है, वो भी आसानी से अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए। तो गाइस आपको मांसाहारी के बारे में आया कि नहीं आया?
यहाँ पर ये जंतु क्या है, मांसाहारी है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको मांसाहारी के बारे में जानकारी प्राप्त हो गया होगा। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। गाइस यहाँ पर आप सब आसानी से देख पा रहे हैं सर्वाहारी। ओके गाइस, जिसे इंग्लिश में कहते हैं ओमनीवोरस या इसे कहते हैं कार्निवोरस, ठीक है। यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं, मैंने लिख रखा है कि जो जंतु पेड़ पौधे तथा कुछ जंतुओं से प्राप्त भोजन को खाते हैं गाइस, उन्हीं को कहते हैं सर्वाहारी। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, कह रहा है कि पेड़ पौधे, पेड़ पौधे जैसे आपने एग्जाम्पल में देखा है चावल, चावल, गेहूं, जौ, आलू, टमाटर, बैगन, यानी एग्जाम्पल के लिए सब्जी समझिए। तो भाई साहब पेड़ पौधे से प्राप्त सब्जी, फल, ये सब, और जंतुओं से प्राप्त मांस, मछली, अंडा, दूध, ये सब कहाँ से प्राप्त होते हैं? ये जंतुओं से प्राप्त होते हैं। ये दोनों को जो खाते हैं उन्हीं को कहते हैं सर्वाहारी। एग्जाम्पल में मैंने ले रखा है मनुष्य। अब मनुष्य हमारा सर्वाहारी में आ जाते हैं। ये क्यों आ जाते हैं? क्योंकि ये साग सब्जी भी खाते हैं और मांस, मछली, अंडा, दूध ये सब खाते हैं, तो इनको हम क्या कहेंगे? सर्वाहारी कहेंगे, ठीक है। और जैसे में बिल्ली भी ले सकते हैं, कौवे भी, कुत्ते भी, ये सब के सब सर्वाहारी में आ जाते हैं। तो गाइस सर्वाहारी में बस आपको एक ही चीज ख्याल रखना है कि जो पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाएंगे तथा जंतुओं से प्राप्त भोजन को खाएंगे, मतलब दोनों को जो खाएंगे उन्हीं को क्या कहेंगे? सर्वाहारी, ठीक है। आप आसानी से समझिए कि जो साग सब्जी भी खाएगा और मांस मछली भी खाएगा उनको ही हम क्या कहेंगे? सर्वाहारी। ओके, तो भाई साहब आसानी से आपको याद रखना है, ठीक है। सर्वाहारी में आसानी से याद रखिए, आपको क्लियरली आ जाएगा। मनुष्य, बिल्ली, कौवे, कुत्ते ये सब सर्वाहारी में आते हैं। ये सर्वाहारी में क्यों आते हैं, मैं बार बार बोल रहा हूँ। जो साग सब्जी भी खाएगा और मांस मछली भी खाएगा उनको हम क्या कहेंगे? सर्वाहारी। तो आपको आशा करता हूं कि समझ में आ गया होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको क्लियर रहा होगा। Bye bye, take care, best of luck. बने रहिए और जुड़े रहिए। हो सके तो एक लाइक जरूर कीजिएगा।